हेलो फ्रेंड्स, Kaveer's Kitchen में आज हम बना रहे हैं hare chane ki sabji. इसे डालने में थोड़ा लेट हो गई हूँ मैं, लेकिन अभी भी मौसम गया नहीं है, अभी भी मिलते हैं, तो ये वीडियो आप ज़रूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने लिया हरे चने, उसे आप छील लीजिए और धो लीजिए और फिर इसे हम पानी में थोड़ा सा नमक डालकर उबाल लेंगे। जब तक ये उबल रहे हैं तब तक हम प्याज को पीस लेते हैं। आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, चाहे तो आप बारीक भी कर, काट सकते हैं प्याज को। अब एक पैन लेंगे और उसमें हम डालेंगे तेल। तेल डाल लीजिए और उसे गर्म होने दीजिए। उसके बाद डालिए तेज़ पत्ता। मैं देखिए बहुत अच्छे से गर्म नहीं हुआ था तब मैंने तेज़ पत्ता डाला, तो जब गर्म हो जाए तेल तभी डालें। अब डालेंगे हम प्याज। तो ये प्याज को मैंने मिक्सी में सिर्फ एक राउंड दो राउंड घुमाया था, तो ये बहुत बारीक पेस्ट जैसा नहीं बना है, थोड़ा सा चॉप टाइप का ही हो गया है। अब इसे हम कुछ सेकंड पकाएंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। अगर आपके पास ताज़े वाले जिंजर गार्लिक हैं तो वो डाल लीजिए। मैं जल्दी में थी तो मैं अक्सर डालती हूँ ताज़े वाले, लेकिन जब जल्दी में रहती हूँ तो कभी-कभी पेस्ट भी यूज़ कर लेती हूँ। इसे हम कुछ सेकंड पकाएंगे या कुछ मिनट, ताकि ये अच्छे से पक जाए। उसके बाद डालेंगे हम हल्दी। हल्दी को भी कुछ सेकंड पकाइए, कम से कम पाँच छः सेकंड। उसके बाद इसमें डालिए आप लाल मिर्च पाउडर, फिर डाल लीजिए आप धनिया पाउडर। जब भी आप मसाले डाल रहे हों तो फ्लेम को आप धीमा कर लें, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। तो फ्लेम को धीमा कर लें, उसके बाद ही सूखे मसाले डालें। थोड़ा सा मैंने जीरा पाउडर और डाला है क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में तेल में जीरा नहीं डाला था, तो अभी जीरा पाउडर यूज़ कर लिया। इसे हम कुछ सेकंड पकाएंगे, कुछ मिनट। तो देखिए मसाले जब आप भून रहे हो तो फ्लेम को धीमा करके ही भूंजें, और आप चाहें तो इसमें एक चम्मच पानी डाल सकते हैं ताकि इसकी एकदम से जले ना ये। मैं नमक डाल रही हूँ। नमक डालने से क्या होगा, प्याज का पानी छूटेगा और मसाले जलेंगे नहीं और एक टाइप से वो चिपकेगा भी नहीं मसाला। हम पकाएंगे इसे धीमी आंच में। अगर आप तेज़ आंच में भी पका रहे हैं तो भी पका सकते हैं, लेकिन इसे लगातार चलाते रहें। जब ये पक जाए उसके बाद हम डालेंगे टमाटर। पिसा हुआ टमाटर डालेंगे, एक बड़ा टमाटर ले लीजिए। जब भी आप टमाटर डालते हैं उसके पहले मसाले, ध्यान रहे कि मसाले आपके अच्छे से पक गए हों, क्योंकि टमाटर डालने के बाद फिर टमाटर पकेगा, फिर मसाले नहीं पकेंगे, टमाटर अपनी कुकिंग स्टार्ट कर देगा। इसलिए हमेशा जब भी आप मसाले पक जाए उसके बाद ही टमाटर डालें। अब टमाटर पकेगा, टमाटर को भी अच्छे से पकने दीजिए। तो कैसे पता चलेगा ये पक चुका है, इस टाइम पे ये अपना तेल से सेपरेट हो जाएगा जैसे अभी हुआ है। जब ये टमाटर पक जाए उसके बाद हमने डाला है छोला मसाला।
छोले मसाले अगर आपके पास ना हो तो आप थोड़ा सा अमचूर डाल लीजिए। फिर हम डाल रहे हैं हरी धनिया पत्ती। हरी धनिया पत्ती मैं लास्ट में ना डालकर अभी इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि ये जो देसी वाली ठंड के टाइम पे आती है हरी धनिया पत्ती, बहुत टेस्टी होती है, उसे इस टाइम पे डाल लो तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सब्ज़ी में। तो वो डाल लिया, फिर हम उबले हुए चने डाल लिए हैं। चने जिस पानी में मैंने उबाला था उस पानी को भी ऐड कर दिया है मैंने इसमें। अगर आपको और भी पानी ऐड करना हो तो थोड़ा सा पानी गर्म कर लें, उबालें, उसके बाद ही डालें। लास्ट में हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, ऑप्शनल है। इसे हम पकने देंगे। जब उबाल आ जाए तीन चार बार, उसके बाद गर्मा गर्म सर्व सर्व कीजिए आप रोटी या फिर चावल के साथ। पसंद आए तो शेयर करें, कमेंट करके हमें बताएँ आपको कैसा लगा। देखने के लिए धन्यवाद।